नमस्कार दोस्तों मैं अंसारी सर नेरेक एडमी आनलाइन क्लासेश में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों इसके पहले हमने आपको सब्धा लंकार बताया आप लेखे चलते हैं अर्था लंकार की तरफ आप से ज़्यादा से ज़्यादा एक्जाम में प्रशन उपमा रूपक उधप्रेक्षा से पूछता है इसके साथ ही साथ मैं अपहनूत भी ले लिया हूँ क्योंकि CTT में ऐसे भी जगह से भी प्रशन आते हैं तो आईए ज़रा ध्याद से सुनें कि हम साथ कट तरीके में कैसे कोई उधारन दिया हो हम कैसे पहचानें कि उपमा है रूपक है क्या पहनूत है क्यों प्रेक्षा है तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों जब भी कोई ऐसा उधारन आए जिसमें जनु जानु जनहु जानहु अब जक्वाब म कर दिजिए या फिर मनु मानु मनहु मानहु अगर आया हो तो वहां कौन सा लंकार होगा उत्प्रेक्षा लंकार होगा जैसे कोई भी उधारना आए जिसमें जन जानु मनवानु जानु मानु जानु मानु आता है तो वहां कौन सा लंकार होगा उत्प्रेक्षा लंकार होगा जैसे मानु मुख चंद्रसा सुन्दर है मानो मुख चंदर सा सुन्दर है तो यहां पर उदारण में इन में से कोई ऐसा शब्द है जो आया है क्या आया है मानो आया है इसका मतलब कौन सा लंकार है उद्प्रेक्षा लंकार इसी तरह से जैसे सोहत ओड़े पीत पटू स्याम सलोने गात मनहु नील मनि सेल पर आतप परियोप्रभात क्या आया था मनहु आया था इसले कौन सा लंकार उद्प्रेक्षा लंकार और जब कोई ऐसा उदारण आये जिसमें जन जनो मनो जनो मनो जनो मनो जनो मनो न आये तो वाचक शब्द सब्द से निर्धारण होगा वाचक शब्द अगर वाचक शब्द आता है तो उपमा होगा अगर वाचक शब्द नहीं आता है तब रूपक या अपहनूती होगा जैसे उदारण के तौर पर हमका दे मुख चंद्र सा सुंदर है अब पूछ ले यहां पर क्या इसमें वाचक शब्द है क्या है सा है इसका मतलब तब रूपक या अपहनूती नहीं होगा दूसरे चीज उदपरेक्शा भी नहीं होगा क्योंकि जनु जानो जनहू जानहू मन माणो मनहू मानहू नहीं आया है इसलिए उत्प्रिक्षा नहीं होगा और वाचक शब्दाया इसलिए उपमा होगा रूपक या अपहनूत नहीं होगा और उदार देख लें आपके बीच में हम रख देते हैं पीपर पात सरिसमन डोला अब आपने क्या इसमें जन जनो मनो जनो मनो आया है नहीं आया है क्या है सरिस है इसलिए यहां पर क्या हो जाएगा उपमा होगा अब इसी तरह से अगर हम कह दें की मुख चंद्र है अब यहाँ पर क्या जन जानो मन मानो जानो मानो जानो मानो जानो मानो आया है नहीं आया है उत्प्रेक्षा नहीं होगा क्या इसमें तूलनावाची शब्द है नहीं है इसका मतलब तूलनावाची शब्द नहोथ तो वहाँ क्या होगा रूपक या अपहनोती होगा प्रस्णिये उठा कैसे हम जाने की रूपक है कि अपहनोती है तो याद रखिएगा अपहनोत में नहीं मत अर्थात इसमें जो होता है नकारात्मक शब्द आता है अगर नकारात्मक शब्द आता है तो जान लीजेगा अपहनोती है नकारात्मक नहीं आता है तब रूपक होगा अगर यहीं कह देते मुख नहीं चंद्र है क्या इसमें जन जानो मनमानो जानो मनो जानो मनो आया है नहीं उत्प्रेक्षा नहीं होगा क्या इसमें तुलनावाची शब्द है नहीं है तो क्या देखें आप तुलनावाची शब्द नहीं होता है तो रूपक या पहनूत ही होता है क्या इसमें नकारात्मक शब्द आया है आया है क्या है नहीं है इसी तरह से उदारणाम आपके बीच में रखते हैं जैसे धान दी जीजेगा ये चीज हमेशा याद रखेगा वे भी ऐसा हुदानण आए जिसमें जन जानू जन हुदानू जन मन्मानू आता है तूद प्रेक्षा होगा अगर यह नहीं आता है और तुलनावाची शब्द या वचक शब्द आए तो इपमाँ होगा तुलनावाची शब्द न रहे नकारात्मक शब्द भी न रहे तो क्या होगा रूपक होगा और अगर तुलनावाची शब्द न रहे और जन जानमानू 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 न रहे और नकारात्मक शब्द आ जाए तो क्या होगा अपहनूती होगा उदारण के तौर पर हम लेके चलते हैं जैसे और एक आद दो उदारण देख लीजिए आप अब एक एक के बारे में बताते हैं तो अपने आप उदारण समुन में आ जाएगा पहला लंकार उपमा लंकार परिभाशा क्या है जब उपमे की तूलना उपमान से की जाए तो वहाँ कौन से लंकार होता है उपमे की तूलना उपमान से की जाए तो वहाँ उपमा लंकार होता है और पहचान के ढंग में आपको पता है वाचक शब्द या तूलना वाची शब्द अवश्य आते हैं जैसे मुख चन्दर सा सुंदर हैinse अब आपने देखा जनजानो बान। नहीं आया है उधरिक्षा नहीं होगा और इसमे तूलना वाची शब्द अने के कारण यहा रूपक भी आ पहनूत भी नहीं होगा तब क्या है यहाँ पर उपमा है, दूसरा उदारण देख लें आप, दिवसावसान का समय था, मेघमय आसमान से उतर रही वसंध्या सुन्दरी परीशी धीरे धीरे, आपने देखा क्या इस उदारण में जन जानो मानो जानो मानो आया है, नहीं आया है क्या इसमें तुलनावाची शब्द है? है, कहा है? यहाँ है अर्थात तुलनावाची शब्द आ जाएगा, तब वहाँ पर रूपक या पहनूति नहीं होगा, तो कौन सा लंकार होगा? उपमा लंकार होगा और दोस्तों आपको बता दें, उपमा के चार अंग होते हैं उपमा के अंग, कितने होते हैं? चार होते हैं नमबर एक उपमिय, नमबर दो उपमान, नमबर तीन तुलनावाची शब्द जिसे दुसरे शब्दों में वाचक शब्द भी कहते हैं फिर है आपका साधारण धर्म इसे गुण भी कहते हैं, साधारण धर्म या गुण उपमे मतलब जिसकी तुलना की जाए, उपमान मतलब जिससे की जाए और तुलनावाची शब्द का मतलब जो तुलनावाची शब्द होता है और सातारण दर मतलब होता है अंग्रेजी में इसे का सकते हैं सेम क्वाल्टी सेम क्वाल्टी का आर्थ होता है जिसके आधार पर तुलना की जा रही है तो आप देखें किसकी तुलना की जा रही है मुख की तो ये उपमें किससे की जा रही है चंद्रमा से, तो ये उपमान है, तो लामाची शब्द कौन सा है? सा है, और कौन सी ऐसी क्वालिटी है जिसके आधार पर दोनों में तूलना कराई जा रही है, तो सुन्दर के आधार पर, इसलिए यहाँ सुन्दर क्या है? सुन्दर यहाँ पर साधारन धर्म है या सेम उक्वालिटी है जिसके आधार पर दोनों में तूलना की जा रही है इस तरह से यह रहा आपका उपमालंकार अब लेके चलते हैं आपको रूपकलंकार की तरह लेकिन उसके पहले एक अलंकार खुड़ा सा और जान लें आप प्रती पलंकार नाम से अर्थ स्पस्ट है कि उल्टा अलंकार नेक्स्ट अलंकार है प्रती पलंकार इसमें क्या होता है प्रती पार्थ होता है उल्टा यह अलंकार जो होता है उपमा का ठीक उल्टा होता है जैसे चंदों में दोहे चंद का ठीक उल्टा सोठा होता है वैसे ही उपमा अलंकार का ठीक उल्टा प्रती अलंकार होता है इसके बाद दोस्तों, आगे लेके चलते हैं हम, प्रती पलंकार होता कहां है? जब उपमान की तूलना, मतलब उपमे को उपमान, उपमान को उपमे बना कर, उपमे से की जाए, तो वहां कौन सा लंकार होता है? वहां प्रती पलंकार होता, जैसे चंद्र मुखसा है, यहाँ यह उपमान था, लेकिन क्या बना दिया गया? उपमे यह बना दिया गया, आईए ज़रा देख लेए, दूसरा हुदारण, उसी तपस्वी से लंबे थे, देवदारू दो चार खड़े थे, आपने देखा क्या? उसी तपस्वी से लंबे थे, देवदारू दो चार खड़े थे, आप जानते हैं कि तपस्वी की लंबाई ज़्यादा ज़्यादा पांच साथ फिट की होगी, लेकिन देवदार वरिच की लंबाई लगबग सौ फिट की होगी, अब आपको ऐसे ही लगेगा कि क्वालिटी में स्रिष्ट कौन सा है? देवदारू है, और नियून क्वालिटी कौन सी है? तपस्वी है, क्योंकि इसकी लंबाई पांच साथ फिट हो उसकी लंबाई सो फिट, इसका मतलब यहाँ पर इसकी तुलना इससे करानी चाहिए, लगनि यहाँ इसे उपमान मना दिया गया, यहाँ तपस्वी की तुलना देवदार से नहीं, बलकि देवदार की तुलना तपस्वी से की जा रही है, इसलिए यहां उपमा अलंकार का उल्टा होकर प्रती पलंकार हो जाता है इसके बाद लेके चलते हैं आपको रूपक अलंकार की तरह परिभासा बहुत पूचता है दोस्तों जर ध्यान में रखिएगा इनकी परिभासा को रूपक अलंकार तिसरा है रूपक अलंकार जब उपमे को ही उपमान बताया जाए अर्थात उपमिय में उपमान का भेद रहित आरोप हो जब उपमे को ही उपमान कहा जाए अर्थात उपमे उपमान में अंतर न किया जाए वही मान लिया जाए वही कहा जाए तो कौन सा लंकार होता है रूपक लंकार होता है जैसे मुख चंद्र है अब यहां पे मुख को क्या बताया है मुख मुख नहीं मुख को चंद्र बताया जा रहा है वही मान लिया जा रहा है इसमें देखें आप जन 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 नहीं आया है क्या इसमें तुल्नावाची सब्द नहीं है तो कौन सा लंकार है क्योंकि इसमें नकारात्मक शब्द नहीं आये है। आपने देखा क्या अंबर पंघट में डुबो रही तारा घट उशा नागरी। बलकि घड़ा बताया जा रहा है, इसका मतलब उपमे को क्या बताया जा रहा है। नहीं आया है क्या इसमें तोलनावाची शब्द है नहीं है तो इसका मतलब उत्प्रेक्षा या फिर आपका उपमाण नहीं होगा तो क्या हुआ रूपक हो गया इस तरह से दोस्तों आपका ये रहा और एक उदारण आपके बीच में रखते हैं बहुत प्यारा उदारण है तिसरा चरण कमल बंदों हरी राई आप जरा इसी पर ध्यान दें क्या इसमें जन जानो मनो जानो मनो जानो मनो आया है नहीं उत्प्रेक्षा नहीं होगा क्या तुलन्यमाची शब्द है नहीं है तुरूपमा भी नहीं होगा क्या नकारात्मक शब्द है नहीं है क्या आपहनोती होगा नहीं होगा बलकि चरण को यहां कमल ही मान लिया जा रहा है चरण को कमल ही कहा जा रहा है चरण रूपी कमल कहा जा रहा है इसलिए कभी एकदाम में पूछे रूपी से अर्थ की सलंकार में निकलता है तो रूपक में निकलता है चरण रूपी कमल, अंबर रूपी पंघट, तारे रूपी घड़े, मुख रूपी चंद्र, यहाँ पर कौन सा लंकार है, यहाँ पर रूपक लंकार है, तो आगे चलते हैं दोस्तों अब, निक्ष्ट लंकार की तरफ, अपहनूति वगेरा बहुत नहीं पूछता है, इसलिए सीधे उत्प्रेक्षा की तरफ चलते हैं, परिभासा बहुत पूछा है, रूपक और उत्प्रेक्षा का, इसलिए ध्यान में रखेंगा, उत्प्रिक्षालंकार प्रस्न ये उठता है उत्प्रिक्षालंकार की परिभासा क्या है तो ध्यान से सुनिएगा जब उपमी में उपमान की बहुत पूछता है परिभासा संभावना की जाए तो वहाँ कौन सलंकार होता है तो वहाँ पर आपका उत्प्रिक्षालंकार होता है जब उपमी में उपमान की संभावना की बात हो तो ध्यान दिजेगा वहाँ कौन सलंकार होता है उत्प्रिक्षालंकार होता है जैसे एक बात हमने और बताया था पहचान के लिए क्या आएगा जनु जानु जनु जानु आदी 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 हमने बता भी दिया है बतानी बहुत जरूरत नहीं आप समझ चाहेंगे जैसे मानो मुख चंद्रसा सुन्दर है अब क्या इसमें आप पहचान लेंगे कौन सा लंकार है मानो आया है समझ जाएंगे कौन सा लंकार है उत्प्रेक्षा लंकार है दूसरा उदारण देख लें उसकाल मारे क्रोध से रोधररस का उदारण है तनकांप ने उसका लगा मानो हवा की जोर से सोता हुआ सागर जगा आपने देखा क्या कि उदारण दिया है क्या इसमें जन जन मनो आया है मानो आया है कौन सा लंकार होगा उत्प्रेक्षा होगा इसी तरह से सोहत ओड़े पीत पटू स्याम सलोने गार मनहू आ गया कौन सा लंकार है उत्प्रेक्षा लंकार है वाम अंग शिव शोविश शिवाउदार सरद सुवारिद में जन जनु आया है कौन सा लंकार उत्प्रेक्षा लंकार है तो इस तरह से उत्प्रेक्षा भी हुआ नेक्ष्ट लंकार है अतिश्ययोक्ति लंकार अतिश्ययोग ती सब्द वरतनी में भी बहुत पूचता है ध्यान दीजिएगा अतिश्ययोग ती अलंग का अतिश्ययोग ती अलंग अतिश्ययोग ती वरतनी में पूचता है अतिश्यय धन उक्ति अतिश्ययोग ती गुण संदी है अतिश्यय धन उक्ति किसी कथन को आवस्यक्ता से अधिक बढ़ा चढ़ा कर प्रस्तुत करना ही कौन सा अलंग कार है अतिश्ययोग ती अलंग कार है अर्थात जब उपमे की सत्ता को समाप्त कर सिर्फ उपमान की सत्ता को सिद्ध किया जाए तो वहां कौन सा अलंकार होता है अतिश्ययोक्ति अलंकार होता है जैसे जैसे यह चंद उपमे की सत्ता समाप्त कर दी गई क्या बता दिया जा रहा है सिर्फ उपमान की सत्ता बताई जा रहा है कौन सा अलंकार है अतिश्ययोक्ति अलंकार है जैसे पानी परात को हाथ छुयो नहीं नैनन के जलसे पगधोय आपने देखा कि पानी को छुए नहीं बस आशू बहते रहे और पया धुल गए क्या ये संभो बात है नहीं ये संभो बात है तो जहां पर किसी बात को आवस्टता से अधिक बढ़ा चड़ा का प्रस्तुत किया जाए वहां कौन सा लंकार है अतिश्य योग की लंकार जैसे संदेशन मधुवन कूप भरे क्रिश्ण संदेश सुनकर के ही क्या कर दिये कुवा भर दिये क्या ये संभो है कि संदेश सुनकर के ही कुवा भर दिया जाए नहीं किसी बात को आवस्तिता से अधिक बढ़ा चड़ा कर प्रसुत किया गया है इसलिए कौन सा अलंकार है अतिशयोक्ति अलंकार है इसके बाद आपका अलंकार आता है विरोधा भाश जब कोई ऐसा कथन आए जिसमें दो विरोधी बातों का एक साथ होना पाया जाए या कोई ऐसा कथन आए जिसमें दो विरोधी बाते एक साथ आए तो कौन सा अलंकार है विरोधा भाश अलंकार है जैसे मूख गिरिवर की मूख खरीत ग्यान कहा जाए गूंगे ने ग्यान दिया नोट आउट दे सकता है लेकिन अगर कुद मूख गूंगे ने मूख से ग्यान दिया ते दोनों बाते विरोधी हो गई तो दो विरोधी बाते एक साथ थाई है इसलिए कौन सलंकार है विरोधा भा सलंकार है दूसरा उदारण जैसे वह इमानदार चोर है वह इमानदार चोर है लोड़ाउट इमानदार हो सकता है या चोर हो सकता है लेकिन अगर दिया जाए इमानदार चोर ये दो विरोधी बाते एक साथ थाई है इसलिए कौन सा अलंकार है विरोधावास जिसे अंग्रेजी में आगजी मोरं कहते है इसके बाद दोस्तों लेके चलते हैं आपको ब्रहांतिमान अलंकार ब्रहांतिमान अलंकार ब्रहांतिमान अलंकार में होता क्या है जब होता क्या है इसमें जब समानता के कारण उपमे में उपमान की शंका की जाए मतलब similarity जैसी हो एक जैसी हो और उसके आधार पर जब किसी वस्त में दुसरे वस्त के किसी व्यक्त में दुसरे व्यक्त के संका की जाए और वह संका याद रखेगा शणिक हो शण भर के लिए हो कुछ शण के लिए हो तो ही वहां भ्रहांतिमान होता है अगर वह संका कुछ देर तक बनी रहेगी तो हां संदेह अलंकार हो जाएगा भ्रहांतिमान में एक शंका सणिक होते संका चणिक होती है और संदेह अलंकार में संका कुछ देर तक बनी रहती है जैसे हम कहा दे यह रसी है या साप है यह रसी है या सर्प है आपने देखा कि रसी और सर्प एक जैसे लग रहे हैं रसी देखकर कि उसमें सर्प की संका करना और यह संका छणिक है क्योंकि कुछ ही छण बाद आप मुबाइल जला लेंगे टार जला करके देख लेते हैं कि क्या है कैसे है तो अपने आप पता चल जाता है इसी तरह से जैसे देखें आप फुलियों देखी पलासिवन समुहें समुझी दवाग आपने देखा क्या पलास के फूल को देखकर उसमें दवागन की संका की जा रही है जंगल की आग की संका की जा रही है और यह संका छणिक है क्योंकि जंगल की आग हो तेजिस बढ़ती है जब कि यह तेजिस नहीं दिखेंगे तो लोगों की संका दूर हो जाएगे और आपको बता दें दावाग, दावाग मतलब दावाग नी अगनिया तीन प्रकार की होती है अगनि कितने प्रकार की होती है हिंदी जगत में अगनिया तीन प्रकार की होती है संस्कृत में पांच प्रकार की होती है अगनिया नमबर एक है वडवागनी, जिसे वडवा नल भी कहते हैं, अनल माने भी आग होता है, अगनि माने भी आग होता है। दूसरी है जठरागन, जिसे जठरा नल भी कहते हैं, नेच्ट है दावागन, जिसे दावा नल भी कहते हैं, अब इन अगनियों के बारे में जब एक मिनट के लिए सुन लिजी, वडवागन कहते किसे हैं, वडवा घोरी के मुक से निकली आग, वडवा घोरी थी कौन, इंद्र की घोरी का नाम था वडवा, एक बार माना जाता है कि,